नमस्कार आप सभी प्यारे साथियों को। तो 2023-24 SSC GD का इंतजार खत्म हुआ, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके अंदर छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस टोटल पद है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं, तो आप वीडियो पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलना। इसके अंदर मैं आपको बता दूं, ये टेंथ पास भर्ती है, जिसके अंदर टोटल छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पद है और इसके अंदर फॉर्म फीस रखी गई ओनली सौ रुपये मात्र फॉर्म फीस रखी गई है, जिसके अंदर यदि आप S C S S T category से हो तो बिल्कुल आपके लिए फ्री है, कोई इसके अंदर फॉर्म फीस भी नहीं लगने वाली है। यदि आप ओबीसी कैटेगरी से हो तो आपको सौ रुपये लगेगी। तो आप वीडियो को अंत तक देखें, मैं आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। तो आप इसके अंदर देख सकते हो कि ये जो पीडीएफ है चौबीस नवंबर को जारी की गई है। इसके अंदर मैं आपको संपूर्ण डिटेल देने वाला हूं, तो आप वीडियो के अंत तक जुड़े रहें। तो सबसे पहले मैं आपको दे दूं यहाँ पर कि आपके जो फॉर्म है वो 24 नवंबर से शुरू हो चुके हैं, तो आप आज से ही इस फॉर्म को भर सकते हो और आप इकतीस तारीख इकतीस दिसंबर तक इस फॉर्म को भर सकते हो। और मैं आपको बता दूं, इसके लिए आपको ये एग्ज़ाम है वो कंप्यूटर बेस होगा, क्या आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगे और ये एग्ज़ाम है फरवरी मार्च में होने की संभावनाएं बताई जा रही है। अब कब होगा वो जब होगा तभी पता चलेगा। ये फरवरी या मार्च के अंदर एग्ज़ाम होने की बात कही जा रही है। अब मैं इस वीडियो के अंदर जो मुख्य जानकारी है वो संपूर्ण जानकारी मैं वीडियो के अंदर दूंगा आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल मैं वैकेंसीज की बात करूँ, यहाँ पर पोस्ट की बात करूँ, या फिर मैं सबसे पहले सैलरी की बात कर देता हूँ इसके अंदर कि पे लेवल थर्ड है, मतलब थर्ड ग्रेड के हिसाब से है ये नौकरी, और इक्कीस हज़ार सात सौ से इसकी जो सैलरी है वो शुरू हो जाएगी और इसकी उनसत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक सैलरी जाएगी। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं इसके अंदर मेल कैटेगरी के अंदर कौन-कौन सी वैकेंसी आप देख सकते हो। इस बी एस एफ है, सी I S F है, ये वैकेंसी के प्रकार है और इसके अंदर टोटल मेल और फीमेल की अलग-अलग बताई गई है। मेल की टोटल देखें तो आप तेईस हज़ार तीन सौ सैंतालीस पद है, फीमेल की देखें तो दो हज़ार सात सौ निन्यानवे पद है। टोटल पदों की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो टोटल पद है, टोटल पद यहाँ पर छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पद है। अब ये वैकेंसी और पे ग्रेड सैलरी की बात हो, हो गई है और इसके अंदर मैं आपको बता दूं कि और क्या क्या है। देखो अब एज रिलैक्सेशन की बात करें यहाँ पर तो एससी के लिए फाइव ईयर है, ओबीसी के लिए थ्री ईयर है, एक्स सर्विसमैन है थ्री, थ्री ईयर है, बाकी वाले आप और देख सकते हो यदि किसी और कैटेगरी से हो तो। अब ये जो आपको दी गई है एज रिलैक्सेशन, तो एज लिमिट की बात करें तो अट्ठारह आपकी न्यूनतम आयु अट्ठारह होनी चाहिए, अधिकतम आयु आपकी तेईस साल होनी चाहिए। इसके अंदर क्राइटेरिया होना चाहिए एज का।
एज लिमिट की यहाँ पर बात करें तो आपके 2 जनवरी 2001 से पहले कोई जन्मा है तो वो इसमें फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकता है। और 1 जनवरी आपके 2024 तक आपके 23 साल की उम्र होनी चाहिए, अधिकतम उम्र है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और इसके अंदर आपके 1 जनवरी 2006 के बाद कोई और जन्मा है तो वो इसके अंदर अप्लाई नहीं कर सकता है, इस बात का ध्यान रखें। अब ये आप एज रिलैक्सेशन के अंदर आप देख सकते हो कितने साल की छूट दी जा रही है, जिसके अंदर ओबीसी को थ्री ईयर है, S C S C five year है और बाकी वाले आप और किसी कैटेगरी से है तो आप आराम से देख सकते हो इसके अंदर। यहाँ पर मैं बात करूँ तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर आपके टेंथ पास, आपके ओनली टेंथ पास होना चाहिए तो आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। और इसमें ज़्यादा कोई भी, और इसके अंदर ज़्यादा कोई भी मतलब आपके ट्वेल्थ पास या कोई डिग्री नहीं मांग रहा है ये। और यहाँ पर आप देखें कि जो आपके रिजल्ट आएगा, मार्क्स की बात करूँ, यदि आपके एनसीसी में सी सर्टिफिकेट है तो आपको मार्कशीट के अंदर जो आपके मार्क्स आएंगे उसके अंदर एग्जाम से फाइव परसेंट आपके मैक्सिमम मार्क्स इसके अंदर ऐड होंगे। और एनसीसी के अंदर बी ग्रेड की है तो थ्री परसेंट, एनसीसी के अंदर ए ग्रेड की है तो आपके दो परसेंट मार्क्स जुड़ जाएंगे। और जो आप फोटो वगैरह इसके अंदर फॉर्म भरते समय जो आप फोटो वगैरह लगाते हो तो यहाँ पर आप देखो फॉर्मेट देख सकते हो कि इमेज के जो फॉर्मेट होती है वो आपके बीस के बी से पचास के बी के बीच होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर देखो एप्लीकेशन फ़ी, इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ मैं यहाँ पर तो आर एस सौ रुपये, ओनली सौ रुपये है जो इसमें फॉर्म भरना चाहता है, ओनली सौ रुपये है। लेकिन इसके अंदर भी कुछ खास है कि सौ रुपये केवल यहाँ पर जो बॉयज़ है वो ओबीसी से बॉयज़ है तो उनके लिए सौ रुपये फीस रखी गई है, जनरल से है या अदर कैटेगरी से है। एससी एसटी वाले बॉयज़ के लिए भी ये फ्री है, फीमेल के लिए भी फ्री है और एक्स सर्विसमैन है कोई और विधवा वगैरह है उन सभी के लिए ये फ्री है, किसी प्रकार का कोई प्राइस नहीं है इसके लिए। और वन टाइम रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करना वो भी आप जानकारी यहाँ पर सुन लेना। अब देखो सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, यहाँ पर एग्जामिनेशन के सेंटर बताए गए हैं, यहाँ पर सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन दिए गए हैं जिसके अंदर आप खुद अपने सेंटर देख लेना कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से हो या फिर आप किस स्टेट से हो, उसके अंदर आपको बता दिया जाएगा कि आपके स्टेट के अंदर यहाँ की आपको मतलब मिलेगी। जैसे कि मैं राजस्थान की बात करूँ तो राजस्थान के अंदर छः नंबर पर आप देख सकते हो अजमेर, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, ये आपके मतलब राजस्थान के अंदर दिए जाएंगे सेंटर।
और मैं यहाँ पर बात कर देता हूँ नेक्स्ट। नेक्स्ट अब देखो सब्जेक्ट की बात करूँ कि एग्जाम के अंदर कौन कौन से सब्जेक्ट पूछे जाएंगे आपको, तो वो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग है, वो 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 40 मार्क्स के हैं। और यहाँ पर बात करूँ सेकंड पार्ट है आपके जनरल नॉलेज का है, जनरल अवेयरनेस है जिसके अंदर 20 और क्वेश्चन 40 नंबर के, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स है जिसके अंदर 20 क्वेश्चन 40 नंबर के, और पार्ट डी के अंदर आप या तो इंग्लिश भरोगे या हिंदी भरोगे, दोनों में से जो भी आप चूज करोगे उसके 20 क्वेश्चन आएंगे और जो साठ नंबर सॉरी चालीस नंबर के हैं। आपको टोटल 60 मिनट दिए जाएंगे, इस बात का ध्यान रखना, मतलब एक घंटे के अंदर ये क्वेश्चन आपको करने होंगे। टोटल 20 और 20 40 और 20 60, 60 और 20 आपके हो जाएंगे 80 क्वेश्चन के अंदर ओनली आपको 60 मिनट दिए जाएंगे। और आप ध्यान रखना इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग रखी गई है, नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर 0.5 मार्क्स है, मतलब 1/4 आपके नेगेटिव मार्किंग है। और ये एग्जाम है वो हिंदी इंग्लिश के अलावा 13 भाषाओं के अंदर होने वाला है। अब देखो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के अंदर SYLLABUS के अंदर क्या क्या है, तो वो यहाँ पर आप डिटेल SYLLABUS के अंदर व्याख्या आप देख सकते हो कि कौन कौन से टॉपिक है वो आपसे यहाँ से पूछे जाएंगे। General knowledge and general awareness के अंदर भी देख लेना, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के अंदर भी देख लो जिसके अंदर रेशियो है, प्रोपोर्शन है, एवरेज है, इंटरेस्ट है, प्रॉफिट है, लॉस है, डिस्काउंट है, ये आप आराम से दें। और इंग्लिश या हिंदी के अंदर आप खुद देख सकते हो कि इसके अंदर क्या पूछा जाने वाला है। और यहाँ पर फिजिकल की मैं बात करूँ कि फिजिकल के अंदर क्या होगा, तो यहाँ पर मेल के अंदर 5 किलोमीटर है कि वो 24 मिनट के अंदर पार करनी है, फीमेल में 1.6 किलोमीटर 8.5 मिनट के अंदर तय करनी है। ये अदर जो मतलब कैंडिडेट है, ठीक है, जो लद्दाख के अंदर नहीं रह रहे, लेकिन लद्दाख वालों के लिए क्या है कि 1.6 किलोमीटर मेल में 7 मिनट में तय करनी है और फीमेल के 800 मीटर है वो 5 मिनट के अंदर तय करनी है जो लद्दाख के अंदर रहते हैं। बाकी वाला आप लद्दाख में नहीं रह रहे हो तो मत आपको पहले ही पकड़ना है, ठीक है। हाइट की बात करें यहाँ पर मेल के अंदर 170 सेंटीमीटर है, फीमेल के अंदर 157 सेंटीमीटर आपसे हाइट मांगी जाएगी वहाँ पर। तो आप देख सकते हो अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग फिर ये बताई गई है हाइट, नॉर्मली हाइट है वो। चेस्ट की बात करें तो यहाँ पर 80 सेंटीमीटर चेस्ट होनी चाहिए आपके बिना फुलाए हुए, और फुलाने पर 5 सेंटीमीटर आपके बढ़नी चाहिए। और ये वेट के बारे में बताया गया है, इसके अंदर वेट के अंदर ज़्यादा दिक्कत आती है नहीं। मेडिकल एग्जामिनेशन आप देख सकते हो कि मेडिकल एग्जामिनेशन किस प्रकार से आपको मतलब वहाँ पे टेस्ट वगैरह करवाए जाएंगे, आपके आई वगैरह टेस्ट है, बॉडी टेस्ट है। तो ये जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ थी इसके बारे में मैंने आपको बताई है। और आप किस प्रकार से फॉर्म इसमें अप्लाई करना है तो मैं अलग से इसका वीडियो बना दूंगा, आप वहां जा कर के देख लेना कि किस प्रकार से वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है और आप किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हो। इसी प्रकार की न्यूज़ और अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए सभी को धन्यवाद।